Infinix Note 12 unboxing and review. So guys finally India में इन्फिनिक्स की तरफ से Infinix Note 12 ये स्मार्टफोन्स लॉन्च हो चुका है। इसके साथ में इसका एक और अपडेटेड वर्जन है, वो है Infinix Note 12 Turbo। तो ये दोनों ही स्मार्टफोन्स इन्फिनिक्स की तरफ से इंडिया में लॉन्च हो चुके हैं। तो यहाँ पर आज मैं स्पेशली इस इन्फिनिक्स के Note 12 का Unboxing करने वाला हूँ। ये जो Infinix Note 12 है, Note 12 के साथ साथ मैंने लास्ट टाइम इस Infinix Note 12 Turbo का भी Unboxing किया है। तो ये जो बॉक्स है इसमें है Infinix Note 12 और ये जो मेरे पास सेकंड वाला स्मार्टफोन है ये है Infinix Note 12 Turbo, यानी कि ये टर्बो है। तो जो Infinix Note 12 है ये दो वेरिएंट में अवेलेबल है। पहला है four G B RAM plus sixty four G B storage and second है सिक्स जी बी रैम और one twenty eight G B storage. तो मेरे पास जो वेरिएंट है ये है sixty sixty four G B storage वाला और फोर जी बी रैम वाला। तो यहाँ पर दोनों स्मार्टफोन्स आपको और भी कलर्स में अवेलेबल मिल जाते हैं। तो मैं मेरे पास जो कलर है ये बेसिकली Black Colour है जो मैं अभी Unboxing करने वाला हूँ। तो Black Colour में four G B RAM and sixty four G B storage वाला ये स्मार्टफोन मेरे पास अभी है, जिसका प्राइस है ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़ और ये आपको फ्लिपकार्ट पर ईजिली अवेलेबल मिल जाएगा। और ये जो स्मार्टफोन है इसका मैंने Unboxing ऑलरेडी किया है टर्बो का। ये है पंद्रह हज़ार रुपये का स्मार्टफोन जिसमें है एट जी बी रैम और वन ट्वेंटी एट जी बी का स्टोरेज वाला variant, you can see right here. तो इसका Unboxing मैंने ऑलरेडी कंप्लीट किया है, आप वीडियो सेक्शंस में जाके इसे चेकआउट कर सकते हैं। आज मैं इस, इस Infinix Note 12 का Unboxing एंड Review करूंगा एंड देखते हैं इसकी little bit of settings, camera के सेटिंग्स और कुछ लिटिल बिट ऑफ फीचर्स के बारे में, जिससे कि अगर आप स्मार्टफोन्स को लेना चाहते हो तो आपको ईजिली आइडिया आ जाएगा। सो गाइस, टॉपिक स्टार्ट करने से पहले एक पॉइंट यहाँ पर मैं ऐड करना चाहता हूँ। ये जो मेरा जो चैनल है यूट्यूब का, ये बेसिकली मेरा फर्स्ट यूट्यूब चैनल है। मैंने एक और सेकंड मैंने यूट्यूब चैनल एक और क्रिएट किया है जिस पे मैं कम्प्लीटली डिफरेंट टाइप के कंटेंट वहाँ पर अपलोड करूँगा। जैसे कि मेरे इस फर्स्ट यूट्यूब चैनल पर मैं मोबाइल के Unboxing करता हूँ, बैक कवर्स के बारे में एक्सप्लेनेशन देता हूँ। सेम उसी तरीके से मेरे सेकंड यूट्यूब चैनल पर मैं कम्प्लीटली गैजेट्स के रिलेटेड इन्फॉर्मेशन दूंगा, न्यू न्यू टाइप्स के जो गैजेट्स है वो अनबॉक्स करूँगा, उनके रिव्यू करूँगा। तो जिस तरीके से आप मेरे फर्स्ट यूट्यूब चैनल को सपोर्ट कर रहे हो, उसी तरीके से मुझे सेकंड यूट्यूब चैनल है उस पर भी आप लोगों का सपोर्ट चाहिए। तो जो सेकंड यूट्यूब चैनल है उसका लिंक वीडियो के डाउन साइड में है, प्लीज़ रिक्वेस्ट है वहाँ पे जाके भी आप उस सेकंड यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करिए। वहाँ पर मुझे वन थाउजेंड सब्सक्राइबर्स कंप्लीट करने हैं, तो प्लीज़ इसका लिंक वीडियो के डाउन साइड में है, वहाँ पे जाकर आप मेरे सेकंड यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि वहाँ पर भी आपको मैं और डिफरेंट टाइप के इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर सकूँ। सो नाउ अभी अनबॉक्स करते हैं इस इन्फिनिक्स के Note 12 four G B RAM और सिक्सटी फोर जी बी स्टोरेज वाले वेरिएंट को। वैसे इन्फिनिक्स से जब भी कोई स्मार्टफोन्स लॉन्च होते हैं उनमें हमेशा कुछ यूनिकनेस, कुछ डिफरेंट टाइप का डिज़ाइन और लुक देखने को मिलता है। अब यहाँ पर ये जो है इन्फिनिक्स का Note 12 four G B RAM plus sixty four G B storage वाला वेरिएंट, और इसमें जो डिस्प्ले साइज़ है ये है सिक्स पॉइंट सेवन इंच का full H D plus AMOLED display आता है। मीडियाटेक का प्रोसेसर हीलियो जी एटी एट का प्रोसेसर है, four G B RAM plus three G B आपको वर्चुअल रैम मिलता है, यानी कि आप इसमें रैम को इंक्रीज़ कर सकते हैं। यानी कि जो सिस्टम वाला रैम है फोर जी बी रैम है, लेकिन अगर आपको रैम बढ़ाना है तो आप वर्चुअल रैम फीचर का यूज़ कर सकते हैं, जिसमें आप थ्री जी बी तक अप टू अपने रैम को इंक्रीज़ कर सकते हैं अपने मोबाइल के परफॉर्मेंस को स्मूथ करने के लिए सेटिंग्स में जाके। देन इसके बाद इसमें थर्टी थ्री वॉट का अल्ट्रा फास्ट चार्जर आता है, यानी कि नियरली जब लास्ट टाइम इन्फिनिक्स का जो नोट 11 और नोट 11 एस लॉन्च हुआ था, तो ये जो स्मार्टफोन है मेरे पास ये है infinix Note 11 S, इसमें भी 33 वाट का चार्जर आता है। मैंने इसके रिलेटेड चार्जिंग टेस्ट का टॉपिक ऑलरेडी कवर किया है। तो ऑब्वियसली बात है कि अगर आप 33 वाट्स के चार्जर से स्मार्टफोन को चार्ज करते हैं तो नियरली है वन आवर ट्वेंटी मिनट्स या वन आवर थर्टी मिनट्स के अंदर अंदर ज़ीरो टू हंड्रेड परसेंट पूरा का पूरा चार्ज हो जाएगा। मैं इसके रिलेटेड चार्जिंग टेस्ट का टॉपिक कवर करूँगा, so don't worry about this. इसके अलावा यहाँ पर आप देखोगे तो यहाँ पर डाउन साइड में डॉक्टर स्ट्रेंज यानी कि ये जो मूवी है इन्होंने इनके साथ में टाई अप किया है। तो लास्ट टाइम भी एक तरीके से टाई अप किया था एंड अभी फिर से इन्होंने टाई अप किया, नॉट बैड. तो जो बॉक्स है, बॉक्स का लुक कोई नया नहीं है। लास्ट टाइम जब Infinix Note 11 और Note 11 S लॉन्च हुआ था तो उसमें भी बॉक्स का जो डिज़ाइन था, जो लुक था, वो same to same as is था, कोई ज़्यादा मेजर डिफरेंस नहीं है। खाली एक मेजर डिफरेंस है कि इसके ऊपर ये आपको एक एडिशनल बॉक्स मिलता है जो कि मूवी की तरफ से, तो कोई इसमें भी नया नहीं है, बट फिर भी नॉट बैड. तो एग्जैक्टली बॉक्स का जो लुक्स है वो आपको इस तरीके से देखने को मिलेगा। बॉक्स के बैक साइड में आपको आधे फीचर्स मिल जाएंगे, दैट्स इट. तो 50 मेगापिक्सल का इसमें कैमरा आता है, फ्रंट में ऑब्वियसली बात है 16 मेगापिक्सल ही है, और इसमें डुअल स्पीकर्स आता है विद डी टी एस सपोर्ट, यानी कि Infinix Note 12 और Note 12 Turbo दोनों में डुअल स्पीकर्स का सपोर्ट है, 33 वाट्स। सो let's unbox करते हैं। तो मेरे इस चैनल पर आपको गाइस ज़्यादातर केसेस में इन्फिनिक्स के ही स्मार्टफोन्स के Unboxing आपको देखने को मिलेगा। आप मेरे वीडियो सेक्शंस में जाके Unboxing वाले टॉपिक्स को, यानी कि लास्ट टाइम मैंने Infinix Note 11 और Infinix Note 11 S का भी मैंने Unboxing किया था, तो वो भी आप जाके मेरे वीडियो सेक्शंस में चेकआउट कर सकते हैं। सो अब बारी है इस Infinix Note 12। तो जो Note 12 है ये आपको दो कलर्स में मिलता है, पहला है एक Black Colour में और Black Colour और सेकंड ब्लू कलर में। तो मेरे पास जो कलर है ये है Black Colour में। तो Black Colour वैसे इतना ज़्यादा शाइन नहीं मारता है फिर भी, बट फिर भी ठीक है। इन्फिनिक्स जब भी कोई स्मार्टफोन्स लॉन्च करता है उनका जो मोबाइल का लुक्स होता है, जो डिज़ाइन होता है, वो प्रीवियस वाले वर्जन के कंपेयर में न्यू वाले वर्जन में ज़्यादा डिफरेंट लुक देखने को मिलता है। ये मैंने हमेशा नोटिस किया। लेकिन हाँ, ये बात भी सही है कि जो लुक है कोई नया नहीं है, ये ऑब्वियस बात है इन्होंने दूसरे स्मार्टफोन्स को कॉपी किया है, बट फिर भी not bad as a advantage. उसके अलावा ये मोबाइल है, मोबाइल को साइड में रखने के बाद यहाँ पर मोबाइल के बॉक्स के अंदर है एक 33 वाट का चार्जर, 33 वाट्स का चार्जर है, almost not bad, you can see.
तो इसका मैं चार्जिंग टेस्ट का टॉपिक कवर करूँगा। यह इसमें आता है एक टाइप सी केबल, देन उसके बाद एक सिम टूल किट, देन उसके बाद यहाँ पर ये स्टिकर्स है, ये पूरे के पूरे स्टिकर्स है मूवीज़ के, बाकी इसमें कुछ नहीं, बस आप इसे यूज़ कर सकते हो। और उसके बाद ये एक्स क्लब है, ये इन्फिनिक्स का डिफरेंट टाइप का प्रोडक्ट है जिसमें आप कुछ क्यू आर कोड्स को कुछ रिडीम कर सकते हो, कुछ कैशबैक को आप अर्न कर सकते हो। यहाँ पर आपको डिटेल में मेंशन किया गया है, इसमें कुछ नई बात नहीं है। देन इसके बाद ये है यूज़र मैनुअल्स एंड देन इसके आगे आपको एक वाइट कलर का केस मिलता है। तो जब मैंने last time Infinix Note 12, तो ये बॉक्स है जो है इसमें है इन्फिनिक्स का Note 12 वाला स्मार्टफोन, टर्बो, टर्बो वाला स्मार्टफोन है। तो इस इन्फिनिक्स के Note 12 टर्बो में एक Black Colour का केस आता है, इस infinix Note 12 में प्लेन केस आया है। तो ये थोड़ा सा लास्ट टाइम जब infinix Note 11 लॉन्च हुआ था उसमें भी Black Colour का केस आया था, और लेकिन यहाँ पर अभी इस Note 12 में प्लेन केस आया है। So not bad. So guys, box में आपको इतने सारी चीज़ें देखने को मिलेगी। पहला है मोबाइल, सेकंड ये, देन इसके बाद SIM tool kit, then sticker, user manual, charger and then उसके बाद केस। इसके अलावा पूरा का पूरा बॉक्स खाली है, बस इतनी चीज़ें आपको बॉक्स में मिलेगी। सो नाउ ये है हमारा मेन मोबाइल। तो मोबाइल के बैक साइड में यहाँ पर ऑब्वियसली बात है 50 मेगापिक्सल का कैमरा है, उसके नीचे और दो कैमरास मिलते हैं, मैं मिनी कैमरास। देन उसके बाद राइट साइड में है, ये है मोबाइल का राइट साइड, यहाँ पर है volume up and down button. Then इसके बाद यहाँ पर है power button plus fingerprint button. Down side में है speaker and then head charging ports, headphone jacks के लिए। लेफ्ट साइड में यहाँ पर है सिर्फ सिम टूल किट, तो इसके अंदर ऑब्वियसली बात है डबल सिम कार्ड ही होगा। तो एक बार चेक करते हैं इसमें सिम कार्ड कितना आप यूज़ कर सकते हैं। सो यू कैन सी, तो ये है Note 12। तो यहाँ पर जब मैंने last time Infinix Note 12 Turbo, Infinix Note 12 Turbo में छोटा सा स्लॉट्स है और Infinix Note 12 में बड़ा है, लेकिन ऑब्वियसली दोनों स्मार्टफोन में आप दो सिम कार्ड और एक माइक्रो एस डी कार्ड यानी कि मेमोरी कार्ड आप यूज़ कर सकते हैं। So not bad. So overall guys, अभी यहाँ पर इसका सेटअप प्रोसेस कंप्लीट कर लेते हैं। तो यहाँ पे टाइम बचाने के लिए मैं जो सेटअप प्रोसेस का जो टॉप पॉइंट है उसे मैं यहाँ पे स्टॉप करता हूँ। तो दो मिनट के लिए मैं वीडियो को स्टॉप करता हूँ और यहाँ पे इसका मैं सेटअप प्रोसेस कंप्लीट करके ले लेता हूँ। सो नाउ गाइस, इसका जो सेटअप प्रोसेस है वो मैंने पूरा का पूरा कंप्लीट कर लिया है और पूरा का पूरा जो Infinix Note 12 का सेटअप प्रोसेस पूरा कंप्लीट करने के बाद जो स्मार्टफोन का लुक है वो एग्जैक्टली इस तरीके से देखने मिलता है। इसमें ऑलरेडी आपको कई सारे सिस्टम्स एप्लीकेशंस इसमें ऑलरेडी देखने मिलेंगे, बट ज़्यादातर में है ही नहीं। बट इसमें ये जो चीज़ें हैं वो ये काफ़ी ज़्यादा न्यू है। जो Infinix Note 11 में था, ये बेसिकली इसमें आप अपने खुद का एक म्यूज़िक क्रिएट कर सकते हैं। ये कम्प्लीटली एक बीट्स टाइप का है, बस आपको इस पर कंटिन्यू ऑप्शन पे टैप करना है। तो लेट्स तो ये काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल है और ये एक तरीके से एंटरटेनमेंट बेसिस के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। तो ये जैसे ही आप Infinix Note 12 का पूरा सेटअप प्रोसेस कंप्लीट करेंगे तो सबसे पहला जो फर्स्ट स्टेप है वो आपको यहाँ पर अप्लाई करना है, वो है कि यहाँ पर डाउन साइड में आपको थ्री बटन्स नोटिफिकेशन को इनेबल करना है कि यहाँ पर जो थ्री बटन्स होते हैं जो यहाँ पर आपको नहीं मिलता है, यहाँ पर पूरा का पूरा आईफोन की तरह मिलता है, तो वो आपको सबसे पहले इनेबल करना है। सेटिंग्स में जाना है, सिस्टम्स में जाना है और यहाँ पर ये जो सिस्टम नेविगेशन दिख रहा है इसे आपको टैप करके जो सेकंड ऑप्शन इसे चूज़ करना है। नीचे जो थ्री बटन है ये यहाँ पर आ जाएंगे, अदरवाइज आपको थोड़ा सा यहाँ पे अनकंफर्टेबल फील होगा इसे यूज़ करने के लिए। Then इसके बाद सेटिंग्स में जाना है। इसका जो यूआई सिस्टम है इसमें कोई ज़्यादा मेजर चेंजेस नहीं है। जब Infinix Note 11S जब लॉन्च हुआ था लास्ट टाइम तो उसमें भी सेम टू सेम यूआई का यूज़ किया गया था और Infinix Note 12 में भी सेम टू सेम यूआई है, कोई इसमें ज़्यादा मेजर चेंजेस नहीं है। और पूरा का पूरा जो सेटिंग्स है वो भी पूरा सेम है, लेकिन कहीं ना कहीं कैमरा क्वालिटी, साउंड क्वालिटी और थोड़ा सा इसमें जो परफॉर्मेंस है, जो स्मूथनेस है, उसमें थोड़ा सा आपको डिफरेंस देखने मिलेगा, लेकिन जो यूआई है वो पूरा का पूरा सिमिलर ही है। तो उसके बाद जब यहाँ पे सेटिंग्स में आप जाओगे, सेटिंग्स में जाने के बाद माई फ़ोन्स के ऑप्शन में यहाँ पर यह है इस Infinix Note 12 का पूरा का पूरा सेटिंग। तो जो Infinix Note 12 Turbo है, जो एट जी बी रैम वाला स्मार्टफोन है, उसमें एंड्रॉयड का 12 वाला वर्जन है और यहाँ पर ये जो Infinix Note 11 है इसमें एंड्रॉयड 11 आपको मिलता है, लेकिन जो टर्बो है Note 12 Turbo उसमें एंड्रॉयड 12 है, इसमें Note 11 में टर्बो यानी कि जो एंड्रॉयड 12 है वो नहीं है। उसके बाद इसमें आता है मीडियाटेक का हेलियो जी एटी एट का प्रोसेसर, फ्रंट में 16 मेगापिक्सल का कैमरा, बैक में 50 मेगापिक्सल का कैमरा। Then इसके बाद फोर जी बी रैम मिलता है, प्लस वन जी बी आप इसमें वर्चुअल रैम का यूटिलाइज कर सकते हैं। 64GB का इंटरनल स्टोरेज है, फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी है और ये full H D plus smartphone है। Overall it's not bad. और यहाँ पर गाइस एक और चीज़ है कि जो स्मार्टफोन है इसका थोड़ा सा जो साउंड क्वालिटी है वो भी एक बार मैं थोड़ा सा आपको इसका सुना देता हूँ, जिससे कि आपको आइडिया आ जाएगा। तो लेट्स, वैसे मैं डिटेल में इसका साउंड टेस्टिंग अभी नहीं करूँ, इसका जो डिटेल है उसका साउंड टेस्टिंग के लिए मैं एक अलग टॉपिक कवर करूँगा, जिसमें मैं कम्प्लीटली डिफरेंट टाइप का एक साउंड टेस्टिंग का टॉपिक कवर करूँगा इन दोनों ही स्मार्टफोन्स को लेकर। तो फिलहाल एक रैंडम सा इसमें म्यूजिक प्ले करते हैं। तो साउंड में यहाँ पर गाइस थोड़ा सा इम्प्रूवमेंट है, यानी कि जो last time Infinix Note 11 launch हुआ था उसमें भी सेम टू सेम ऑलमोस्ट था, लेकिन जो क्लियरिटी है साउंड का, वोकल्स का, वो थोड़ा ज़्यादा देखने मिल रहा है।
तो ये अच्छा है। ये इन्फिनिक्स के जो स्मार्टफोन्स होते हैं ना गाइस, उनमें आपको साउंड के मामले में कोई कॉम्प्रोमाइज़ करने की ज़रूरत नहीं है। ये जो Note 12 है इसमें डबल स्पीकर आता है, डबल स्पीकर के साथ में आता है विद DTS support. तो जो साउंड क्वालिटी है उसमें आपको कोई भी अनकंफर्टेबल या तो कॉम्प्रोमाइज़ करने की ज़रूरत यहाँ पर नहीं पड़ेगी। और उसके साथ साथ थोड़ा इसका कैमरा का सेटिंग्स बता दो, तो यहाँ पर आप मैक्स टू मैक्स जो रिकॉर्डिंग है कैमरा का वो भी मैं आपको दिखा दूँ। तो जैसे आप इसके कैमरा के सेटिंग्स में आएंगे एंड then उसके बाद कैमरा के सेटिंग्स में जाएंगे तो यहाँ पर ये है इसका ओवरऑल। और वीडियो क्वालिटी में आप यहाँ पर मैक्स टू मैक्स 2K वीडियो को रिकॉर्ड कर सकते हैं। जो लास्ट टाइम Note 11, Note 11s था उसमें भी 2K वीडियो का ही सपोर्ट था मैक्स टू मैक्स, बट यहाँ पर भी सेम टू सेम है। आप मैक्स टू मैक्स 2K वीडियो को यहाँ पर आप रिकॉर्ड कर सकते हैं। एंड then इसके बाद इसमें स्लो मोशन भी सपोर्ट करता है। यू कैन सी यहाँ पर स्लो मोशन का सेटिंग दिया गया है। शॉर्ट वीडियोस आप क्रिएट कर सकते हैं, normal videos, AI camera, super night mode, beauty mode, AR shots and then इसके बाद प्रो वाले ये सारे इतने सारे कैमरा के मेन टू मेन सेटिंग्स हैं। सबसे मेन है स्लो मोशन, तो इसमें आप स्लो मोशन वीडियो को भी रिकॉर्ड कर सकते हैं। So not bad that much. AI camera में उसके बाद इतने सारे सेटिंग्स है, beauty, portraits, super nights. Super night में गाइस आपका जो पिक्चर क्वालिटी है वो काफ़ी ज़्यादा उसमें बेटर आता है। सो ओवरऑल अभी तक वैसे मैंने स्मार्टफोन को ज़्यादा एक्सपीरियंस किया नहीं है, तो थोड़ा सा मैं स्मार्टफोन को एक्सपीरियंस कर लेता हूँ, देन उसके बाद इसका review, sound testing, camera testing, सा, सारे बहुत सारे टॉपिक्स है इस स्मार्टफोन्स को लेकर मैं जो कवर करने वाला हूँ। तो इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आपको इसके रिलेटेड जो टॉपिक्स है वो आपको ईजिली इस चैनल पर अवेलेबल मिल जाएगा। साथ ही साथ मैं इस Infinix Note 12 को लेकर जो बैक कवर्स है उनके टॉपिक्स भी मैं कवर करने वाला हूँ। So wait for that video. So overall guys ये था इस इन्फिनिक्स के Infinix Note 12 का एक unboxing and review little bit of. तो वैसे इसके रिलेटेड मैं और भी कई सारे टॉपिक्स कवर करने वाला हूँ, तो wait for that video. So I hope like this information. कुछ भी अगर आपको डाउट एंड क्वेश्चन है आप डायरेक्टली मुझे इंस्टाग्राम पे पूछ सकते हैं। और साथ ही साथ जो गाइस मैंने सेकंड यूट्यूब चैनल जो क्रिएट किया है उस पर भी आप मुझे आपका सपोर्ट दीजिए। Thanks for watching.